श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। ये अघोर कथा अघोर से ज़्यादा जो पैरानॉर्मल की दुनिया है, पारालौकिक शक्तियों की दुनिया है, उसको ज़्यादा छूती है। इस एक कथा में मुझे जीवन का एक बहुत बड़ा रहस्य पता चला था और उस रहस्य के चलते मैंने कई बार कई टेलीविज़न डिबेट्स में साइकेट्रिस्ट को, डॉक्टर्स को चैलेंज किया। ये कहानी उस समय की है जब मैं उस मुहाने पे खड़ा था कि आगे अब किस राह चलना है। तंत्र विद्याओं को अर्जित करते हुए अघोर में दीक्षा लेके भी मैं इक्विपमेंट्स को लेकर के पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन करता था। मतलब अगर भूत है तो E is equal to M C square के सिद्धांत पर उसको तौलते थे और energy can neither be created nor be destroyed, it can just change its form. इसको जो विद्यार्थी हैं वो ज़्यादा अच्छे से बोल लेंगे, लेकिन मान्यता ये कि अगर हमारे अंदर आत्मा है और वो आत्मा मेटाफिजिक्स के हिसाब से एनर्जी पैकेट है, हाँ, वो शक्ति पुंज है हिंदी में बोले तो, तो वो जब शरीर से निकलती है तो जो ये शिव है शरीर, ये शव हो जाता है। लेकिन अगर वो शरीर से निकला तो वो किसी न किसी फॉर्म में रहता है, चाहे वो रोशनी दे जल के, गर्मी दे जल के, या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स बन करके कुछ काम करे, लेकिन वो किसी ना किसी तरीके से रहता है, ऐसा पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स और मेटाफिजिशियन मानते हैं। इसी सिद्धांत पर आगे बढ़ते हुए जो साइंटिफिक इक्विपमेंट होता है, नॉर्मल जो साइंटिस्ट या इंडस्ट्री में प्रयोग किया जाता है, जैसे टेम्परेचर मापने के लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मापने के लिए, ठीक है, इस तरीके के इक्विपमेंट से हम रीडिंग्स लेते हैं कि जहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का कोई जगह ही नहीं है, वहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मिल रहा हो, या अचानक से जो कहीं पे प्रेत आया और सीधे जो है टेम्परेचर माइनस में चला गया। ऐसा हमारे साथ जमाली कमाली के मस्जिद में हुआ था दिल्ली में। तो ये सारी चीज़ें होती थी और इसी मानसिकता से हम जो है खोज करते थे। ये आगे चल के समझ में आया कि सिर्फ इतना ही जो है ये पारलौकिक दुनिया है नहीं। इसी प्रक्रिया में हमारी टीम के पास एक केस आया। केस एक बहुत बुद्धिजीवी परिवार से था, घर में सभी बहुत पढ़े लिखे लोग थे और पिता जो थे वो बहुत ही प्रतिष्ठित डॉक्टर थे। उनका छोटा जो बच्चा था तीन साल का, वो बहुत अजीब अजीब बातें बोलता था और बातें ऐसी जो कि सिद्ध हो जाएं। जितना भी पुनर्जन्म का आपने आज तक मामला सुना होगा उसमें एक्सीडेंटल डेथ का केस सबसे ज़्यादा होता है। मैंने शायद ही ये बुद्धिस्ट मॉन्क लोग में जो लामा सब होते हैं, जो गुरु होते हैं, इनके अलावा आज तक ऐसा कोई भी पुनर्जन्म का कहानी नहीं सुना है जिसमें कि नॉर्मल डेथ हुआ हो और इंसान ने पुनर्जन्म लिया हो, उसको पुनर्जन्म की यादें आ गई हो। उसी तरीके से ये बच्चा भी था। इसका जो याददाश्त था वो बहुत ज़बरदस्त एक कहानी का ये व्याख्यान करता था और उस कहानी की जो आ, जो छोर थे वो इंटरनेट और न्यूज़, उस समय तो फाइव जी फोर जी हुआ नहीं करता था, मुश्किल से इंटरनेट चलता था, ब्रॉडबैंड चलता था उस समय दिल्ली में, तो वो कहानियों के छोर मिलते थे। हुआ उस बच्चे के साथ ऐसा था कि एक बहुत ही नॉर्मल सा बच्चा था। एक दिन ये सारा परिवार, जो एक अच्छी सोसाइटी का लक्षण होता है कि आउटिंग पे जाते हैं, पिकनिक पे जाते हैं, तो ये बच्चा भी पिकनिक पर गया था परिवार के साथ। चार साढ़े चार साल का बच्चा था।
और पिकनिक में जो झरना था, झरना तो नहीं कहेंगे, वो तालाब नुमा कुछ था, छोटा सा नदी, हमारे यहाँ उसको नाला बोलेंगे, तो उसमें ये डूबता डूबता बच गया था। तो डॉक्टर जो थे इनके पिताजी, वो बोलते थे कि ये एक स्टेट ऑफ शॉक में है, तो ये कुछ भी बोल रहा है। देखिए, जो साइकेट्रिस्ट होते हैं ना, वो हर चीज़ का कारण बता देते हैं। जैसे हमने एक केस देखा था मुंबई में, तो जो पति था वो तंत्र प्रैक्टिस करता था बिना किसी गुरु के। अब उसके घर में हो गया प्रेत बाधा, उन्होंने हमें बुलाया, और जब हमें बुलाया तो उसकी जो अर्धांगिनी थी उसकी आंखें सफ़ेद हो गई। वो आंख ऊपर नहीं किया, जो काला था आंख में जो डीम होता है वो सफ़ेद हो गए, उसकी आवाज़ बदल गई। तो हमने एक अपना जो साइकेट्रिस्ट मित्र है दिल्ली में, उससे बात किया, तो उसने पूरा उसका एक टर्म टर्म बताया कि आँख ऐसे सफ़ेद हो जाता है और आवाज़ ऐसे बदल जाती है। चलिए वो जो भी था, इस बच्चे की आँख सफ़ेद नहीं होती थी, ना ही ये इसकी आवाज़ बदलती थी, इसके बोलने का लहजा थोड़ा भले बदल जाता था, ठीक है। और ये अपनी पूरी कहानी बताता था कि किस तरीके से ये अमुक गांव का है, और और वो गांव के लहजे में ही बताता था कि दो भाई थे, विवाद हुआ और कुछ ट्रैक्टर खरीदने को लेकर के विवाद हुआ, इसने ट्रैक्टर खरीद लिया, दूसरे भाई ने नहीं खरीदा, ज़मीन दोनों का था, तो एक ने इसके पीछे गुंडे लगा दिए और ना चाहते हुए भी इसकी हत्या हो गई। हत्या होने के बाद इसके शरीर को डिस्पोज कर दिया गया पानी में, और इसकी लाश मिली नहीं है, इसलिए ये जो है अब ये इस जन्म में जा करके उसको खोज करके उसको उसका दाह संस्कार करवाएगा और भाई से बदला भी लेगा। यही वो बच्चा रटते रहता था। उसका स्कूल बंद, सब कुछ बंद। हमें बुलाया गया, क्या सोच करके बुलाया हमें नहीं पता है। तो हमारी टीम जो होती थी ना पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स की, उसमें एक बंदा होता था जिसको साइकिक इन्वेस्टिगेटर कहते हैं। साइकिक वो होते हैं जिनके पास कोई ऐसा ऐसी शक्ति हो जो पांच सेंसेस में नहीं आती हो, मतलब छूने देखने के अलावा जो पराशक्तियों को अनुभव करने की शक्ति होती है वैसे ही, ठीक है। तो हम सब वहाँ पर गए और एक तो केस स्टडी था हमारे लिए, उसको रिजॉल्व क्या करते हैं।
जब वहाँ गए तो बच्चा, बच्चे के बैठने का जो तरीका था वो बिल्कुल अलग, वो नॉर्मल बच्चों जैसा बैठा नहीं, वो एक पैर ऊपर रख के एक पैर नीचे रख करके बैठे और वो लोकल डायलेक्ट में वो शुरू हो गया कि हमारे साथ ऐसा हुआ, हमारे पास डांगरे थी, वो भाई ने दो डांगर चुरा ली, और पूरा उसने एक कहानी बनाया। एक पूरा माहौल ऐसा बन गया कि एक छोटा बच्चा जो एक एलिट सोसाइटी से आता है, ये डांगर और ये सब कैसे बोल रहा है। और बीच में अगर कोई टोकता तो वो गाली भी देता, छोटा सा बच्चा जिसने आज तक कभी गाली सुनी नहीं थी तो वो गाली वाली सब देता था। तो हम लोगों ने उसको देखा, उसको रिकॉर्ड किया। जो हमारे साथ साइकिक थे उन्होंने बोला कि मुझे ये पूर्व जन्म से ज़्यादा पोजेशन का केस लग रहा है। तो ये हम लोगों के लिए तो बिलीव करना ज़्यादा आसान था भाई कि कोई मर के फिर ज़िंदा हो गया, उससे अच्छा है कि ये इस पर प्रेत बाधा है। लेकिन प्रेत बाधा के उसमें लक्षण नहीं दिखाई दे रहे थे, ठीक है, जो हम लोग अपने हिसाब से देखते थे वो सब उसमें थे नहीं। वो तो बिल्कुल नेचुरली बैठ के ऐसे बात करता था, ऐसा लगता था सालों से वो बात कर रहा है, और नॉर्मल बिहेव, नॉर्मल भोजन, नॉर्मल पानी। लेकिन बेनिफिट ऑफ डाउट उस साइकिक को हम लोगों ने दिया। और एक टीवी पैनल के डिबेट पर एक साधु महात्मा से हम मिले थे। अच्छा, वो जो साधु महात्मा थे वो हमसे भी बड़े इम्प्रेस थे कि आपके पास बहुत ज्ञान है, अपनी बड़ाई भी बीच बीच में करनी चाहिए। <laughs> तो वो साधु महात्मा जो थे वो एक अच्छे आश्रम के उस समय महंत थे, अब तो नहीं रहे। तो हमने उनको बोला कि ऐसा ऐसा एक विषय है, आप भी उस बालक को देखो। तो उन्होंने बोला देख तो नहीं पाऊंगा, विषय क्या है, आपने जो रिकॉर्ड किया है वो ला के दो। तो जब हमने वो ला करके दिया तो उन्होंने बोला कि ये जो इस बच्चे ने बताया कि ऐसा हत्या हुआ है, पहले तो ये पता करिए कि ये हुआ है कि नहीं हुआ है। अच्छा, हमारे पास एक केस था, लेकिन इतना भी हमें वो जज्बा नहीं था कि हम जा करके पता करें उस गांव में क्या है नहीं है। हमें तो लग रहा था कोई एक्सपर्ट मिल जाए जो देन एंड देर ये डिसाइड करके बता दे, या फिर हमारे रिकॉर्डर में आके भूत बोल दे कि मैं हूँ भाई, मैं इस पे चढ़ा हुआ, लेकिन ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा था। अब उन्होंने बोल दिया कि आप जा करके पता करो ऐसा कोई हत्या हुआ था क्या। तो अब ऑफिस में जो लड़के काम करते थे उनका कोई सखा, कोई बंधु, उस तरीके से हम लोगों ने बहुत सारा खोजबीन किया तो पता चला कि हाँ, इस तरह के कोई बंदा तो था आज से दस साल पहले, और वो गायब हो गया था, वो भाई के हिस्से का पैसा लेकर के भाग गया था।
तो जो महंत थे उन्होंने बोला कि देखो ये मामला जो है पूर्ण रूप से प्रेत बाधा का ही है। तो हमारी पीलियाँ चमक गई कि आप ऐसा क्यों बोलो कि ये प्रेत बाधा का मामला है। तो उन्होंने बोला कि जो पूर्ण जन्म होता है, जो किसी का भी जन्म होता है हिंदू शास्त्र के हिसाब से, वो तुरंत नहीं हो सकता है, उसको होने में लगता है समय। और ये आप बता रहे हो कि दस साल में, मतलब छः साल में इसका पूर्ण जन्म हो गया, ये संभव नहीं है। जो हिंदू धर्म का जो सिद्धांत है उसके हिसाब से आ, क्या कहते हैं, अस्सी साल तो कम से कम इसको लगना चाहिए आत्मा को बैतरणी घूम के आने में। तो चलो एक तो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू हमें मिला कि हो सकता है ये कि ये पूर्ण जन्म नहीं है, ठीक है। हम उस बच्चे के फिर पास वापस गए। जब आप ध्यान करेंगे और उसके बाद अगर इलेक्ट्रॉनिक फ्रिक्वेंसी मीटर आप अपने आसपास रखेंगे तो वो जलता है, वैसे ही जलता है जैसे मोबाइल के आसपास ले जाने से आपको एनर्जी फील होती है, अगर आप ध्यान में करेंगे। इसके अलावा वो मशीन एक ही जगह काम करता है। जब भी कोई व्यक्ति किसी दूसरे आत्मा के प्रभाव में हो तो वो उसकी बत्ती जलती है जब आप उसके गले या हथेली के पास उसको लेके जाते हो। तो हमने उसके परिवार को फिर बताया कि देखो ये अभी तक हम लोग रिसर्च में पहुंच पाए हैं, आप अगर साथ दो तो फिर आगे हम लोग करेंगे। उन्होंने बोला आप आकर के एक बार देखो, पोजेशन का केस तो हमें नहीं लगता, हमें लगता है कि ये पागल हो गया है। तो फिर हमने कैमरा वैमरा लगाया और उसके बाद जैसे ही उसके गर्द वो वो जैसे बोलना शुरू करे वो पीछे का जो लाइट है वो जलने लगे। तो उसके पिताजी को भी हमने दिखा दिया कि देखो ये जो है आपके सर, बेटे के सर पे सवार है प्रेत, और मुमकिन है ये प्रेत वहीं से आया जहाँ पर ये पानी में डूब रहा था, इसीलिए उसी समय से ये शुरू हुआ है। ऐसा नहीं है कि इस पे आ, इसका मतलब he is in a state of shock और इसको कुछ शॉक के चलते ऐसा ये बोल रहा है जैसे साइकेट्रिस्ट बोलते हैं। तो अब क्या किया जाए? उसके पिताजी को पूरा अविश्वास, उन्होंने बोला देखो तुम लोगों को जो करना था कर दिया, घर के प्रेशर में मैंने आप लोगों को बुलाया क्योंकि मैं तांत्रिकों को बुलाना नहीं चाहता था, अब बहुत हुआ, हाँ आप आप लोग यहाँ से निकलिए। अब यहाँ पर हम तो समझ गए कि ये है तो मामला भूत बाधा का, प्रेत बाधा का, और बच्चे के सर पे सवार है प्रेत। लेकिन पिताजी हैं पढ़े लिखे, पिताजी है डॉक्टर, वो उन्होंने हमें इसलिए बुलाया था ताकि हम भी बोल दें और उसके उनके घर वाले शांत हो जाए, लेकिन हमने कर दिया उल्टा, और उन्होंने हमें बड़ा आदर के साथ बेइज्जत करके निकाल दिया कि नहीं आपसे आगे हम लोगों को बात नहीं करनी। लेकिन फिर परिवार में ही और लोग थे, उन्होंने हमसे संपर्क किया। उन्होंने बोला कि किसी भी तरीके से ये बच्चा जो है वो ठीक होना चाहिए। डॉक्टर साहब के नहीं रहने पे हम लोग उस घर में गए। जो रिलीजियस क्लेंजिंग होता है उसके अलावा एक मेटाफिजिकल क्लेंजिंग होता है, वो हमने किया। एक पंडित को बुला के वहाँ पे पूजा करवाया। उस समय मैं ये सब करता नहीं था किसी के लिए। और फिर उस घर का बंधन करवाया। और शाम में जब डॉक्टर साहब आए तो उन्होंने देखा कि बेटा उनका है नॉर्मल। तो उन्होंने कहा कि देखो, मैंने कहा था ये स्टेट ऑफ शॉक में है, आज देखो मेरा बेटा बिल्कुल ही ठीक है, इसको नॉर्मल होने में टाइम लगा। यही चीज़ तुम लोगों को उस दिन बताना था, लेकिन तुम लोग जो है भूतों को प्रमोट करते हो और ये गलत है। ऐसा बोल करके डांट के डॉक्टर साहब ने फ़ोन रख दिया। उस दिन दो चीज़ें तो सिद्ध हुई, एक उसके घर वालों को पता चला कि प्रेत बाधा था सत्य में, और दूसरा हम समझ पाए कि जो पूर्ण जन्म की कहानियाँ होती हैं, जो पुनर्जन्म फिर से होता है, इसमें पता नहीं कितनी सत्यता है, लेकिन ये सत्यता ज़रूर है कि अगर किसी पे प्रेत आरूढ़ हो जाए और वो अगर छोटा बच्चा है या कमज़ोर दिमाग का पुरुष या महिला है, तो वो देखने में बिल्कुल ऐसा ही लगेगा जैसे कि प्रेत बाधा हो। तो आइंदा जब आप किसी का सुने कि वो पूर्व जन्म के बारे में बता रहा है तो ये पता कर लेना, या खुद भी जब पूर्व जन्म में आप झांकने की कोशिश करो तो ये देख लेना कि कहीं कोई प्रेत तो आपको गाइड नहीं कर रहा है। आज के लिए इतना ही। जिनको बेसिक साधना सीखनी है, पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। इस ग्रुप में हम आपको साधना के शुरुआती विधान बताते हैं कि यंत्र कैसे बनाते हैं, मंत्र कैसे बोलते हैं, आसन बंधन, दिशा बंधन कैसे करते हैं, Bhairava जी की पूजा कैसे करते हैं और अन्य विषय। जिनको मेरा आगामी कार्यक्रम और लेख पढ़ना है वो W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot com पर जाइए। डायरेक्ट बात करने के लिए call me for app download कीजिए, जिसमें Rudranath at C M four search करेंगे तो आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। इसके अलावा आप व्हाट्सएप पर भी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। भगवान Bhairava आपके और आपके परिवार की रक्षा करे, ऐसे उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।